Hello friends, welcome to my channel. ये निशा हर्बल हेयर कलर है। आज इस वीडियो में मैं आपको इस मेहंदी का बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू देने वाली हूँ और मैं इसे अपने बालों पर लगाकर आपको इसका Live Result भी दिखाऊंगी। किसे ये मेहंदी लगानी चाहिए, किसे ये मेहंदी नहीं लगानी चाहिए, क्या इस मेहंदी से बाल झड़ते हैं, क्या इसमें केमिकल होता है, आपके इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आज इस वीडियो में मिलने वाला है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और इसी तरह के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। आप देख सकते हैं मेरे बाल रूट्स के पास से वाइट हैं और मैंने अपने बालों में सिर्फ शैम्पू किया हुआ है। अब मैंने अपने बालों में इधर काफ़ी टाइम से कोई कलर भी नहीं किया है क्योंकि मैं आपको इस मेहंदी का बिल्कुल Live Result दिखाना चाहती थी। इस मेहंदी को लगाने से पहले मेक श्योर कि आपके बाल बिल्कुल साफ़ होने चाहिए, उसमें कोई भी ऑयल नहीं होना चाहिए। आप अपने बालों को शैम्पू ज़रूर कर लें। तो चलिए अब इसका पैक कैसे बनाना है मैं आपको वो बताती हूँ। तो आपको एक गिलास पानी लेना है, उसमें दो चम्मच चाय पत्ती डाल लेनी है और इसको पाँच मिनट तक अच्छे से उबाल लेना है। उबाल कर आपको इसका पानी ठंडा कर लेना है। गर्म पानी से आपको मेहंदी का पेस्ट नहीं बनाना है। और मैं आपको ये भी बताऊंगी कि इसमें क्या मिलाना चाहिए जिससे बाल बिल्कुल सिल्की और सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ मैंने निशा लिया है, मेरा कलर है नेचुरल ब्राउन और ये ब्लैक कलर में भी आती है। अब मैं यहाँ दो पैकेट Nisha mehndi ले रही हूँ। आपको अपने बालों के लेंथ के अकॉर्डिंग मेहंदी लेनी है और एक बॉल में मेहंदी को डाल लें। फिर जो हमने चाय पत्ती का पानी बनाकर तैयार किया था उसे इसमें थोड़ा-थोड़ा डालकर इसका अच्छा सा घोल तैयार कर लेना है। चाय पत्ती में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो बालों को बूस्ट करने में मदद करते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ चाय पत्ती के पानी से या नॉर्मल पानी से इसको बनाकर लगाएंगे ना तो आपके बालों में कड़ापन आ जाएगा। तो इसमें क्या मिलाना है जिससे बालों में कड़ापन ना आए और बाल सिल्की और सॉफ्ट हो जाए, तो वो भी मैं अभी आपको बताऊंगी। और इस मेहंदी को ना भिगा कर रात भर रखने की ज़रूरत नहीं होती है। आपको जब लगाना हो उससे दस से पंद्रह मिनट पहले आप इसका घोल तैयार करिए और बालों में लगा लीजिए। अब मैं डाल रही हूँ इसमें दो से तीन चम्मच दही। यही वो इंग्रेडिएंट है जिससे आपके बाल सिल्की और सॉफ्ट हो जाएंगे और इस मेहंदी में जितना भी केमिकल है ना तो उसका भी असर कम हो जाएगा और कोई भी इससे नुकसान आपको नहीं होगा। तो इसमें आप दही ज़रूर मिलाइए, दही से आपके बाल सिल्की और सॉफ्ट हो जाएंगे और आपके बालों में वॉल्यूम भी ऐड हो जाएगा। तो इसे बिल्कुल भी स्किप आप मत करिए। ये देखिए हमारा घोल बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसे अपने बालों पे अप्लाई करके आपको दिखाऊंगी। तो चलिए अब मैं इस मेहंदी को आपको लगा कर दिखाती हूँ। इसको लगाने से पहले आप अपने हेयर लाइंस पे वैसलीन लगा लीजिए और हाथों में ग्लव्स पहन लीजिए। मैं यहाँ ब्रश से अपने बालों में लगा रही हूँ। आपको अपने सारे बालों में अच्छे से इसको लगा लेना है। अगर हम इस मेहंदी की बात करें तो इसका पैकेट सिर्फ टेन रुपीज़ में मिलता है। तो मुझे नहीं लगता है इतने सस्ते में आपको कोई दूसरा दूसरा हेयर कलर मिलेगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा सस्ता हेयर कलर है, प्लस ये मार्केट में ईज़िली आपको मिल जाएगा, लोकल मार्केट में भी मिल जाएगा या आप ऑनलाइन लेना चाहें तो वहाँ भी आपको मिल जाएगा। प्लस ये इंस्टेंट कलर देता है, मतलब आपको इसको बस एक घंटे अपने बालों में लगाना है, उसके बाद आप अपने हेयर वॉश करेंगे और आपके सारे वाइट बाल कलर हो जाएंगे। तो इससे आपको कम टाइम में एक अच्छा कलर मिल जाता है। तो इस मेहंदी की ये सारी खूबियां हैं। और अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो आप इसमें दही मिक्स करके लगाएंगे तो आपको हेयर फॉल भी नहीं होगा। लेकिन जिनके वाइट हेयर हैं और जिनको अपने वाइट हेयर को कवर करना है वही इस मेहंदी को लगाएं, जिनके वाइट हेयर नहीं है वो इस मेहंदी को ना लगाएं। ये देखिए मेरे पूरे बालों में अच्छे से लग गया है। अब मैं इसे एक घंटे के लिए रखूँगी और एक घंटे के बाद ये देखिए मैंने अपने बालों में शैम्पू कर लिया है, लेकिन मैंने अपने बालों में ना कंडीशनर किया है और कुछ भी नहीं किया। आप देख सकते हैं कि मेरे वाइट बाल कितने अच्छे से कलर हो गए हैं। तो आप अगर आपको इसका यूज़ करना भी है ना तो आप महीने में एक से दो बार इसको लगाइए, इससे ज़्यादा अगर आप लगाएंगे तो आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम होगी। तो देखिए मेरे बाल कितने अच्छे हो गए हैं और बिल्कुल सिल्की और सॉफ्ट भी हो गए हैं। और फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye.